हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel Rk Study पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइस बज चुके हैं सात और सभी को गुड इवनिंग, सभी लोग को गुड इवनिंग। सभी लोग Live एक साथ जुड़ेंगे। जावा का MCQ Question आपके लिए लेकर आ चुके हैं, आप सभी को पता है सात बजे आपकी जावा की क्लास चलती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है टाइप कास्टिंग से, ठीक है, टाइप कास्टिंग से रिलेटेड जितने भी MCQ Question बनते हैं सारे के सारे आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंत तक। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो इस चैनल पे मिलती रहती है। तो गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सभी लोग एक बार सेशंस को जोरदार तरीके से शेयर कर देंगे तो क्लास को फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे। आप सभी को पता है कि आपका जावा का आठ सितंबर को एग्जाम है, ठीक है। इसमें हम लोग एक हज़ार MCQ Question target करेंगे। तो जल्दी लोग सभी लोग एक बार सेशंस को शेयर कर देंगे। सो गाइस आप सभी को पता है कि आपके लिए हम ऑपरेटिंग सिस्टम का छः बजे मॉर्निंग में और e commerce and digital marketing के दो बजे दोपहर में और जावा का सात बजे से और DBMS का आठ बजे से क्लास ले रहे हैं। तो सभी लोग जुड़ जाएंगे और फ्री Pdf के लिए हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का नाम यहाँ पे दिया गया है Rk Study 2.0, description में भी लिंक है, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम हो तो इंस्टाग्राम पर मैसेज करेंगे, वहाँ पे आपको जवाब मिल जाएगा। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना देरी की, ठीक है। तो आपका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आप सभी लोग जवाब देंगे। तो गाइस क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग इसको ध्यान से पढ़ेंगे और सभी लोग जवाब देंगे, ठीक है। What are the type conversion available in Java language. आप सभी को यहाँ पे बताना है कि जो हमारा जावा लैंग्वेज होता है उसका रूपांतरण इनमें से कौन सा है या कौन से टाइप के रूपांतरण होते हैं, किस टाइप के रूपांतरण होते हैं जावा लैंग्वेज के अंतर्गत में। क्वेश्चन सभी लोग समझ गए? क्वेश्चन सभी लोग समझ गए? What are type, what are the type conversion available in Java language. Java language में किस टाइप के रूपांतरण अवेलेबल होते हैं। पहला आपका दिया गया है narrowing type conversion, bending type conversion, A and B, none of the above. सभी लोग जवाब देंगे narrowing the conversion, bending type of conversion, A and B, none of the above. तो सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे कि जो हमारा जावा होता है उसमें किस टाइप का रूपांतरण अवेलेबल होते हैं। सभी लोग गाइस जवाब देंगे, देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे याद रखिएगा कि यदि हम लोग जावा में जावा की बात करें तो उसकी जो रूपांतरण होती है ये ए एंड बी यानी दोनों जो यहाँ पे लिखा गया है, यानी option number C is a correct answer. जितने लोग सी दिए हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग इसको पढ़ेंगे और ध्यान से सभी लोग जवाब देंगे, ठीक है। देख पाते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं। What is the higher data type in Java language. Question समझ गए सभी लोग। जावा लैंग्वेज में पूछा जा रहा है कि जो उच्च डाटा होता है इनमें से कौन से प्रकार के होते हैं, ठीक है, या किस टाइप के होते हैं। उच्च डाटा पूछा जा रहा है जावा लैंग्वेज के अंतर्गत में। तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन दिया गया है a data type which hold more data than other data type, या फिर बोला जा रहा है बी में कि a data type whose size is more than other data type. C में कहा रहा है कि a data type which can hold more precious digit than other data types, या फिर बोला जा रहा है ऑल ऑफ द एबव। तो सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे इस क्वेश्चन का। What is a higher data type in Java language. Java language में हायर डाटा पूछ रहा है किस टाइप के होते हैं। सो गाइज यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, यानी याद रखिएगा कि यहाँ पे जितने भी स्टेटमेंट लिखे गए हैं वो सभी करेक्ट हैं, ठीक है। तो all of the above is right answer, यानी डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग इसका जवाब देंगे। What is a winding type conversion in Java. ध्यान से क्वेश्चन समझ लीजिएगा सभी लोग, फिर सभी लोग जवाब देंगे, ठीक है। What is a winding type conversion in Java. Java में आपका वेंडिंग टाइप कन्वर्जन पूछ रहा है, क्या होते हैं। सबसे पहला दिया जा, दिया गया है कि conversion of data from higher data and data type to lower data, मतलब हाई से लो होता है, या फिर कहा जाता है कि conversion of data from lower data type in high data type, या फिर कहा जा रहा है यहाँ पे कि लो से हाई किया जाता है। अगला है आपका conversion of data from any data type या एनी डाटा टाइप, ठीक है, दोनों यहाँ पे दिया गया है, तो ये होता है या नन ऑफ द एबव। तो सभी लोग यहाँ पे जवाब देंगे कि जो आपका जावा होता है, जावा में वेंडिंग टाइप कन्वर्जन क्या होते हैं। तो ध्यान में रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर, सभी लोग इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इसको क्वेश्चन का आंसर याद रखिएगा कि जो हमारा जावा में वेंडिंग टाइप कन्वर्जन होते हैं, जो अगर हम लोग किसी को वेंडिंग टाइप कन्वर्जन करते हैं यानी किसी को रूपांतरण करते हैं, तो यहाँ हमारा conversion of data from lower to high होता है, ठीक है, लोअर से कहाँ जाता है, हाई जाता है, ठीक है। तो इस बात को सभी लोग याद रखिएगा। तो जितने लोग बी ऑप्शन दिए हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग जवाब देंगे। What is a narrowing type conversion in Java, ठीक है, यहाँ पे आप सभी को बताना है कि जो हमारा जावा में नैरोइंग टाइप कन्वर्जन होता है किस प्रकार से होता है। सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है, बस यहाँ पे नैरोइंग डाल दिया गया है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, पहला आपका दिया गया है conversion of data from lower data type to high data types, B आपका दिया है conversion data from high to higher data type और लोअर डाटा टाइप या conversion of data from any data type to any data type, ठीक है, या नन ऑफ द एबव दिया गया है। तो अभी हम लोग तो पहले बात की, अगर हम लोग बात करें अभी ऊपर वाला क्वेश्चन का जो हमने तीसरा क्वेश्चन देखा था, तो उसमें हम लोगों को क्या हो रहा था, लोअर टू हाई हो रहा था, ठीक है। तो पक्का है कि इस जो क्वेश्चन है इसमें क्या हो जाएगा आपका, हाई टू लोअर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका conversion of data lower data type to high दिया गया, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। बी ऑप्शन में आपका दिया गया conversion data from higher data type a lower data type, तो यहाँ पे जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो B option is right answer four का। तो यहाँ पे इस बात को सभी लोग ध्यान में रखेंगे, narrowing type conversion in Java हम लोग उसको क्या करते हैं, हायर टू लोअर में कन्वर्ट करते हैं। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दिए हैं सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग इसका जवाब देंगे। What is the result of a narrowing time conversion. अब वही क्वेश्चन को आप यहाँ से थोड़ा सा चेंज कर दिया, ठीक है, वही क्वेश्चन है थोड़ा सा बदल दिया है, इसको समझेंगे और सभी लोग जवाब देंगे। यहाँ पे कहा जा कहा जा रहा है कि जो नैरोइंग टाइप कन्वर्जन होते हैं, जब अभी जस्ट हमने पढ़ा, यानी क्या हो रहा था, हाई टू लो हो रहा था, हाई टू क्या हो रहा था, लो हो रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे वही पूछा जा रहा है कि अगर हाई से लो कोई भी चीज़ होता है तो उसका रिजल्ट क्या होगा, loss of data, addition of data, corporation of data, none of the data, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, अगर हाई से कोई लो हो रहा है तो क्या कर रहा है, घटित हो रहा है, यानी लॉस ऑफ डाटा। इस बात को सभी लोग समझेंगे कि जो नैरोइंग टाइप कन्वर्जन हो रहा है, अगर ये हाई से लो होता है, ठीक है, तो हाई से लो हो रहा है, इसका कहने का मतलब क्या है कि यह डाटा को क्या कर रहा है, लॉस कर रहा है, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दिए सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि एडिशन ऑफ डाटा हो नहीं सकता, जोड़ तो रहा है नहीं, घटा रहा है। कॉर्पोरेशन ऑफ डाटा ये भी नहीं हो सकता, नन ऑफ द ये भी ये भी गलत है। तो option number A is a correct answer, ठीक है, लॉस ऑफ डाटा, क्योंकि हाई से लेकर लो ले जा रहा है, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दिए हैं सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग जवाब देंगे। I hope कि इसका आंसर आप सभी लोग दे लेंगे, क्योंकि अभी जस्ट हमने इसका पढ़ा था। What is the result of a winding type conversion in Java. यहाँ पूछा जा रहा है कि जो जावा में वेंडिंग टाइप कन्वर्जन होता है उसका रिजल्ट क्या होगा। जैसे कि अभी हमने आपको बताया कि अगर वेंडिंग टाइप कन्वर्जन की बात करें तो हमारा क्या होता है, लोअर टू हाई चलता है, ठीक है, लोअर टू हाई चलता है, ठीक है, लोअर टू हाई चलता है। तो अगर लोअर टू हाई चलेगा, माने अगर हम लोग लो से अगर ऊपर जा रहे हैं तो गेन करेंगे, क्या करेंगे, गेन करेंगे, माने उसकी हमको लाभ होगी। यानी यहाँ पहला कह रहा है कि लॉस ऑफ डाटा, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि हम लोग लो से हाई जा रहे हैं ना, तो हम लोग गेन ऑफ डाटा करेंगे, नॉट चेंज, नो चेंज या नन ऑफ द एबव, तो ये दोनों तीनों गलत है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, क्योंकि gain of the data, because low यहाँ पे क्या हो रहा है कि लोअर टू हाई जा रहे हैं हम लोग, ठीक है। वेंडिंग टाइप कन्वर्जन में क्या होता है, अभी हमने ऊपर पढ़ा होगा दूसरा या तीसरा क्वेश्चन में कि जो हमारा वेंडिंग टाइप कन्वर्जन होता है वो लो से हाई जाता है, ठीक है। तो लो से हाई जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर जितने लोग बी दिए हैं, यानी ये क्या करता है, डाटा को गेन करता है, यानी जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दिए हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
गाइस वीडियो पसंद आ रही होगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है, और दोस्तों को सभी लोग शेयर करेंगे तभी क्लास को मज़ा आएगी और सभी लोग लाइक कीजिएगा और मोटिवेशन मिलती है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग इसका जवाब देंगे। Type promotion in Java usually refer to, ध्यान से क्वेश्चन समझ लीजिएगा। Type promotion in Java usually refer to, कहा जा रहा है कि अगर जावा में किसी भी रिफर को, ठीक है, किसी भी रिफर्स को यूजली यदि अगर हम लोग प्रोफो-, प्रोमो, अ, मतलब प्रमोशन करते हैं, ठीक है, प्रमोशन करते हैं तो इनमें क्या होता है, क्या कन्वर्जन करते हैं, ये आपको बताना है। सबसे पहला आपका दिया गया है नैरोइंग टाइप कन्वर्जन होता है या वेंडिंग टाइप कन्वर्जन। यहाँ पे दो ही हमारी, अ, कन्वर्जन की बात होती है, एक तो नैरोइंग हो गया, एक वेंडिंग हो गई, ठीक है। नन, अ, नो टाइप कन्वर्जन या नन ऑफ द एबव, तो ये आपका दोनों कैंसिल हो जाएगा। इन दोनों में से बताना है कि यदि कोई भी जावा में, ठीक है, अगर प्रोमो, प्रमोशंस करते हैं, ठीक है, किसी भी रेफर्स को प्रमोशन करते हैं तो हमारा क्या होता है, वेंडिंग टाइप कन्वर्जन होती है। क्या होती है, वेंडिंग टाइप कन्वर्जन होती है, ठीक है। तो इस बात को सभी लोग नोट करके रख लेंगे कि वेंडिंग टाइप कन्वर्जन होती है किसी भी जावा के प्रमोशंस के लिए, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और आप सभी लोग इसका जवाब देंगे। The casting in Java usually refer to. अब यहाँ पे कैस्टिंग टाइप का पूछ रहा है कि इसका रिफर का यूजली कैसे कर सकते हैं, कैसे कास्टिंग कर सकते हैं जावा के अंतर्गत में। तो आप इसका आंसर तो इजी दे सकते हैं बिकॉज दो ही हमने बताया है, एक तो नैरोइंग टाइप कन्वर्जन, एक वेंडिंग टाइप कन्वर्जन। तभी जस्ट हमने ऊपर जो सातवां नंबर था उसमें हमने क्या पढ़ा, वेंडिंग टाइप कन्वर्जन हो रहा था उसमें, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ये तो दोनों होगा नहीं, तो बचा क्या आपका नैरोइंग टाइप कन्वर्जन बचा, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, यानी type casting in Java usually refer to narrowing type conversion. जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। ओके, आई होप गाइज कि आप लोग समझ रहे होंगे, क्वेश्चन को समझते भी चलेंगे, क्या कहा जा रहा है, कैसे बताया जा रहा है, आप लोग को समझा भी रहे हैं, तो आप लोग इस बात को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। जिन स्टूडेंट को पढ़ना है वो तो पढ़ेंगे, जिनको नहीं पढ़ना है वो क्लास को बीच में ही छोड़ के चले जाएंगे, तो उनको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप लोग सब केवल आंसर करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग इसका जवाब देंगे। यहाँ पे कहा जा रहा है कि explicit type conversion in Java refer to. यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर जावा की बात करें हम लोग तो जावा में अस्पष्ट कन्वर्जन रिफर क्या होते हैं। अस्पष्ट मतलब एकदम एक्चुअली जिसको बोल सकते हैं वो पूछा जा रहा है। तो सबसे पहला आपका दिया गया नैरोइंग टाइप कन्वर्जन, वेंडिंग टाइप कन्वर्जन या नो, यहाँ पे लिखा गया नो टाइप कन्वर्जन या नन ऑफ द एबव। तो इन दोनों में से नहीं होगा। यहाँ पे अगर एक्चुअली की बात किया है, स्पष्ट की बात किया है, तो स्पष्ट के लिए हम लोग नैरोइंग टाइप कन्वर्जन पढ़ते हैं, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दिए हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे और इस बात को सभी लोग ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसी से रिलेटेड आपका एक या दो क्वेश्चन बनने वाले हैं, तो इसको बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। नैरोइंग टाइप कन्वर्जन होगा, तो option number A is a correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। इसको क्वेश्चन पढ़ने से पहले गाइस आप सभी को पता है कि आपका 25 क्वेश्चन आने वाले हैं, एक घंटा का टाइम होगा, लगभग आपको दो मिनट का टाइम मिल रहा है, ठीक है। दो मिनट से आगे ज़्यादा ही मिल रहा है, लेकिन मान लेते हैं दो मिनट का टाइम मिल रहा है, ठीक है, क्योंकि पच्चीस दूना पचास होता है, साठ मिनट का एक घंटा होता है, ठीक है। तो आपको पास दो मिनट टाइम है। हम लोग इसमें एक हज़ार क्वेश्चन करने वाले हैं, तो एक हज़ार क्वेश्चन में आप पच्चीस क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। आपको लास्ट में हम एक ट्रिक भी बताएंगे जिसके माध्यम से आप थोड़ा सा, अगर कोई स्टूडेंट चाहता होगा अगर नकल वकल करने के लिए तो अभी कर सकता है, लेकिन उसके लिए हम बताएंगे आपको अल-, अलग वीडियो में। तो चैनल पे सभी लोग सब्सक्राइब कर लेंगे जितने भी नए हैं। दूसरी बात यहाँ पे ये है कि यदि एक हज़ार क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं तो पच्चीस क्वेश्चन इजी तरीके से कर लेंगे, हम लोग को नकल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि implicit type conversion in Java in also called. तो अगर हम लोग इम्प्लिसिटी की बात करें तो यहाँ पे आप सभी को पता है कि अभी हम लोग क्या पढ़े थे, नैरोइंग टाइप कन्वर्जन पढ़े थे, ठीक है। तो अभी हमारा इम्प्लिसिटी टाइप कन्वर्जन की अगर बात करें तो ये हमारा हर समय किसको करता है, वेंडिंग टाइप कन्वर्जन करती है। किस टाइप की, वेंडिंग टाइप कन्वर्जन, ठीक है। तो टेन का जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दिए हों सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। सो गाइज अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग जवाब देंगे। Which are compatible data type for type promotion और टाइप कास्टिंग। इसका आंसर सभी लोग देंगे और क्वेश्चन को भी सभी लोग समझ गए होंगे। Which are the compatible data type for type promotion and type casting. पहला दिया गया आपका बाइट, करेक्टर या short, character int float, float long double, all of the above. तो इसका आंसर सभी लोगों को पता है, हमें पता है, और सभी लोग आप सही जवाब देंगे यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो टाइप ऑफ प्रमोशंस की बात करें या कास्टिंग की बात करें तो हमारा बाइट, करेक्टर एंड शॉर्ट भी होते हैं और करेक्टर इंट फ्लोट भी होते हैं, फ्लोट लॉन्ग डबल भी होते हैं, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी दिए हों सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो गाइस सभी लोग समझ गए कि टाइप ऑफ और टाइप प्रमोशन और टाइप कास्टिंग is all, ठीक है, ऑल ऑफ द एबव। तो अगला क्वेश्चन चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग जवाब देंगे। A boolean literal in Java can be type cast to which data type. यहाँ पे क्वेश्चन समझिएगा और सभी लोग आंसर दिएगा। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो बुलियन हमारा होता है जावा के अंतर्गत में, अगर बुलियन लिटरल की बात करें तो इनके डाटा टाइप कौन से होते हैं, डाटा टाइप पूछा जा रहा है। बाइट में होते हैं, शॉर्ट में होते हैं, इंट में होते हैं, नन ऑफ द एबव। तो आप सभी लोग बताएंगे कि जो हमारा बुलियन की बात करें, बुलियन लिटरल आप लोग पढ़े होंगे बुलियन का, तो ये पूछा जा रहा है जावा में अगर इन लोगों के डाटा टाइप्स बताएं तो क्या हो सकता है। सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे।
तो एक बात यहाँ पे ध्यान में रखिएगा, अगर आप बुलियन की बात करते हैं तो बुलियन में हमारा क्या होता है, ट्रू या फॉल्स होता है, यानी जीरो और वन होता है, ठीक है, जिसको हम लोग टू डिजिट, टू डिजिट बोलते हैं, ठीक है, सॉरी टू डिजिट बोलते हैं, जिसको हम लोग या तो फॉल्स बोल सकते हैं, ठीक है, या तो हम लोग ट्रू बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा बाइट शॉर्ट इंट दिया गया है, तो ये पूरा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, यानी none of the above right हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग फॉल्स या ट्रू का इस्तेमाल करते हैं बुलियन लिटरल में, आप सभी को पता है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर डी दे रहे हो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। सो गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग जवाब देंगे। If a variable और operand in a expression is a type long, then all the operands are the promotion to which data type। इनमें से आपको बताना है कि ऐसा कौन सा डाटा टाइप है जो प्रमोशन के लिए, ठीक है, expression is a type long, long जो हमारा लॉन्ग होता है, लॉन्ग डाटा टाइप, उनको एक्सप्रेशंस करता है, कौन से ऐसे ऑपरेटर्स हैं। पहला आपका दिया गया इंट, लॉन्ग, फ्लोट, यहाँ पर डबल। तो इंट नहीं देता है, फ्लोट भी नहीं देता, डबल भी नहीं देता, तो लॉन्ग को कौन एक्सप्रेस करता है, लॉन्ग ही करता है, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बी है, B is a correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो गाइज बस आज के लिए इतना ही, क्योंकि इतना ही क्वेश्चन इसमें था, ठीक है, ट्वेंटी क्वेश्चन ही थे। नेक्स्ट डे हम लोग करेंगे इससे आगे, ठीक है, जो कि हम बता देंगे कि आपको कौन सा हम चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो जितने लोग टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए हैं तो सभी लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको फ्री पीडीएफ वगैरह मिल जाते हैं और कोई छोटी मोटी सूचना भी तुरंत मिल जाती है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। क्लास में जुड़ने के लिए सभी को धन्यवाद। मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।